हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज्यादा पॉपुलर मेडिसिन Duolin Inhaler के बारे में। जी हाँ, Duolin Inhaler खासकर अस्थमा के कंडीशन में या कह लीजिए COPD यानी कि क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज के कंडीशन में दिया जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे अस्थमा यानी कि COPD होता क्या है और इस Duolin Inhaler के अंदर मेन एपीआई मेन कंटेंट क्या मिला होगा, इसका उपयोग कहां कहां होता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, इसका प्रिकॉशन, इसका साइड इफेक्ट, मतलब हम इस इनहेलर की संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, इस Duolin Inhaler यानी कि डुओलिन पंप के अंदर जो मेन एपीआई मेन कंटेंट होगा, सबसे पहले दो कंटेंट मिले होंगे। जी हाँ, सबसे पहला है इप्राट्रोपियम जो कि 20 माइक्रोग्राम के अमाउंट में इसमें मिला होगा। अगला है लीवोसाल्बुटामॉल जो कि 50 माइक्रोग्राम के अमाउंट में इस पंप इस इनहेलर में मिला हुआ होता है। मैन्युफैक्चरर की बात कर रहे हैं तो सिप्ला लिमिटेड के द्वारा, बहुत ही अच्छी कंपनी द्वारा बनाया जाता है। 30 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और इस इनहेलर की कीमत लगभग 375 यानी कि एक इनहेलर में 200 एमडी यानी कि 200 मीटर डोज 200 बार आप पंप कर सकते हो। तो बात करेंगे इसके उपयोग की। जी हाँ, मेनली किस कंडीशन में इस इनहेलर को डॉक्टर देते हैं, प्रिस्क्राइब करते हैं। मेनली आपका COPD यानी कि क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, एक लंग्स का डिसऑर्डर है, लंग्स का डिजीज है, जिसमें होता क्या है, क्रोनिक लंग डिसऑर्डर, जिसमें आपका जो लंग्स है सांस नहीं ले पाते हैं, आप अच्छे से एयर को एम्प्टी नहीं कर पाते, एयर फ्लो आपका जो है वो ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, यानी एयर फ्लो में दिक्कत होती है, तो सांस लेने में परेशानी होती है, सांस को बाहर करने में परेशानी होती है, तो यही सारे डिसऑर्डर COPD कहलाते हैं। उसी COPD को ट्रीट करने के लिए इस Duolin Inhaler का इस्तेमाल देखने को मिलता है। अब जब ये ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है तो जो पेशेंट होता है वो सांस लेने में डिफिकल्टी फील करता है, सांस अच्छे से ले नहीं पाता, एयर इन आउट करने में उसको परेशानी होगी। तो इसी परेशानी को दूर करने के लिए ये पंप या ये मीटर डोज इनहेलर क्या करता है, पेशेंट पंप करता है, पंप करके सांस के साथ अंदर लेता है, जिससे क्या होता है उसको सांस लेने में जो दिक्कत हो रही थी वो चीजें ठीक हो जाएंगी। अब हम बात करेंगे कैसे काम करता है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। देखिए, Duolin Inhaler में दो एपीआई दो मेडिसिन मिली होती थी। सबसे पहला है लीवोसाल्बुटामॉल और है इप्राट्रोपियम। अब देखिए, जो लीवोसाल्बुटामॉल है वो ब्रोंकोडायलेटर यानी कि जो ब्रोंकाई होती है लंग्स के अंदर उनको डायलेट कर देता है। साथ ही साथ जो इप्राट्रोपियम है एक तरह से एंटीकोलिनर्जिक मेडिसिन कैटेगरी की ड्रग है। अब देखेंगे जो ये सल्बुटामॉल है और जो एंटीकोलिनर्जिक ड्रग का इप्राट्रोपियम है, ये क्या करेगा, जो हमारे एयरवे के अंदर जो मसल होंगी उनको डायलेट कर देगी, रिलैक्स कर देगी। जब उनका मसल रिलैक्स हो जाएगा तो एयरवे आपका थोड़ा सा वाइडन हो जाएगा, तो आपका जो एयरवे है वो इजीली खुल जाएगा, सांस लेने का रास्ता, सांस की नली खुल जाएगी, जिससे क्या होगा, इजीली आप क्या होगे, ब्रीदिंग कर पाओगे, सांस अंदर बाहर छोड़ पाओगे, तो आपका जो समस्या था वो ठीक हो जाएगा। बात करेंगे इसके डोज की। मेनली आपका डोज आपके डॉक्टर के हिसाब से होना चाहिए, डॉक्टर आपके कंडीशन देखेंगे उसी हिसाब से आपको लेना है, जितना डोज बताए उसी हिसाब से आपको पंप करना होता है। जैसे आपका डायरेक्शन उसमें पर्ची दी गई होगी उस पर्ची के हिसाब से भी आपको यूज करना होता है। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ प्रिकॉशन की, तो जितना भी डोज बताएं उससे ज्यादा कभी ना लें, क्योंकि ज्यादा लेंगे तो जो एपीआई होगा उसका साइड इफेक्ट भी देखने को मिल सकता है। बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखना चाहिए। साथ ही साथ अल्कोहल के साथ अगर इसे कंज्यूम करेंगे थोड़ा सा ड्राउजीनेस या स्लीपीनेस फील हो सकता है। बात करेंगे इसको इस्तेमाल करने से पहले इसके लेबल का डायरेक्शन बहुत ही अच्छे से पढ़े, तब जाके इसको इस्तेमाल करें। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इस इनहेलर को लेने के बाद थोड़ा सा स्टोमक में अपसेट हो सकता है, हेडेक की कंडीशन बन सकती है, कफ आ सकता है, नोजिया या थोड़ा सा चक्कर वगैरह आ सकता है, साथ साथ चेस्ट में थोड़ा सा पेन देखने को मिल सकता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Duolin Inhaler, एक ऐसा इनहेलर जो कि अस्थमा की कंडीशन में, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज यानी कि COPD की कंडीशन में सांस लेने की जब दिक्कत होती है उस समय ये पंप, ये इनहेलर दिया जाता है और इसका बहुत ही अच्छा असर देखने को मिलता है। तो इस पंप की, इस इनहेलर की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला इनहेलर, अगला पंप किसके बारे में बताएं उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आपको हर प्रकार की अगर मेडिसिन की जानकारी चाहिए, चाहे किसी भी प्रकार की मेडिसिन हो, आपके डेली यूज की मेडिसिन हो, अगर उसकी जानकारी चाहिए तो एक बार इस प्लेलिस्ट को भी जरूर विजिट कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.